मोटापा कम करने के अचूक उपाय बिना एक्सरसाइज के। हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Cook With Reshu पर। वजन कम करने के लिए आहार में ये बदलाव करें। आज के समय में मोटापा कई बीमारियों का मुख्य कारण है, जैसे हृदय रोग, high blood pressure, cancer, high cholesterol, fatty liver, पाचन तंत्र संबंधी रोग। इसके अलावा अवसाद एवं समाज में अकेलापन भी इसी कारण देखा जाता है। मोटापा कई कारणों से होता है, जैसे हाइपोथायरॉयडिज्म, पीसीओडी, बिना समय खाना, ज़्यादा कैलोरी वाला खाना, जंक फूड का सेवन, शारीरिक रूप से सक्रिय न होना व हार्मोन्स की अनियमितता आदि। वजन कम करने के कई प्राकृतिक तरीके हैं जो वास्तव में काम भी करते हैं और यह प्रमाणित भी है। यहाँ वजन कम करने के उपाय बताए गए हैं। बीमारियों से बचने, वजन कम करने व स्वस्थ वजन के लिए सबसे पहले आपको अपने आहार में कुछ बदलाव लाने होंगे, जैसे पॉइंट नंबर वन, किसी भी समय के भोजन को छोड़ें नहीं। पॉइंट नंबर टू, अपने भोजन को छः भाग में बांट के खाना है, तीन बड़े एवं तीन छोटे। पॉइंट नंबर थ्री, अपने दिन की शुरुआत जीरा पानी या नींबू पानी के साथ भीगे बादाम अखरोट के साथ करें। पॉइंट नंबर फोर, सुबह के नाश्ते में प्रोटीन वाली चीज़ें लें, जैसे काले चने या काबुली चने की चाट, बेसन या मिक्स दाल का चीला, हंग कर्ड या पनीर का सैंडविच ले सकते हैं। पॉइंट नंबर फाइव, दोपहर के खाने, रात के खाने में ध्यान रखें कि आपकी थाली का एक चौथाई हिस्सा अनाज से भरा हो, एक चौथाई प्रोटीन वाली चीज़ों से और बाकी के आधे भाग में सब्जियां भरी हों और साइड में एक कटोरी दही हो। ज़्यादा भूख लगती हो तो सलाद की जितनी मात्रा चाहें उतनी ले सकते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स, दिन के छोटे आहार में फल खाएं, भुने हुए कद्दू के बीज, चिया सीड्स, अंकुरित चाट, भुने मखाने, भुने चने, घर पर बने हमस के साथ सलाद या ग्रीन टी के साथ ले सकते हैं। सिंपल एवं रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट से दूर रहें। शुद्ध कार्बोहाइड्रेट वे कार्बोहाइड्रेट होते हैं जिनमें से लाभकारी पोषक तत्व और फाइबर निकाले जा चुके होते हैं। रिफाइनिंग प्रक्रिया से भोजन पचाने में आसानी रहती है, जिससे आवश्यकता से अधिक खाने और कुछ बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए ध्यान रखें कि आपके खाने में सिंपल एवं रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट ना के बराबर हो। इसके लिए मैदे से बनी रोटी, सफ़ेद चावल, सफ़ेद ब्रेड, पास्ता, नूडल्स, चीनी, शहद की मात्रा से कम से कम लें। इनकी जगह पर आप साबुत अनाज, चोकर वाला आटा, भूरे चावल, काले चावल, मिक्स अनाज की रोटी, ज्वार, बाजरा, रागी आदि इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रोटीन अवश्य लें। प्रोटीन धीरे डाइजेस्ट होता है, सो हमें पेट ज़्यादा देर तक भरा भरा लगता है। इसके साथ ही ये हमारे शरीर में मांसपेशियां बनाने एवं मरम्मत का भी कार्य करती है। इसलिए अपने भोजन में दाल, राजमा, छोले, लोबिया, दही, पनीर, अंडा, चिकन ज़रूर शामिल करें। यदि भोजन से ज़रूरत पूरी नहीं हो पाती तो आप अपने डॉक्टर से पूछ के कई प्रोटीन सप्लीमेंट शुरू कर सकते हैं। उत्तम प्रकार के वसा का सेवन करें। हमेशा उत्तम क्वालिटी के वसा का चयन करें, जिसमें जैतून, कैनोला, सरसों, सूरजमुखी आदि का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा बादाम, अखरोट, सूरजमुखी के बीज, कद्दू के बीज में भी उत्तम प्रकार की वसा पाई जाती है। मछलियाँ एवं मछली का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अधिक फल व सब्जियाँ खाएं। फल और सब्जियाँ वजन कम करने में सहायक खाद्य पदार्थ हैं। पानी पोषक तत्वों और फाइबर से समृद्ध होने के अलावा इसमें बहुत कम एनर्जी डेंसिटी होती है, जिससे बिना ज़्यादा कैलोरी का सेवन किए हम अधिक मात्रा में खाना संभव होता है। कई अध्ययनों से पता चला है कि जो लोग अधिक फल और सब्जियां खाते हैं उनका वजन जल्दी कम होता है। इसके लिए फलों में सेब, संतरा, मौसमी, पपीता, खरबूजा, तरबूज, आलू बुखारा, आड़ू आदि एवं सब्जियों में लौकी, बैंगन, तुरई, भिंडी, पालक, मेथी, चौलाई, आदि आसानी से ले सकते हैं। खाने की बुरी आदतें छोड़ें। अक्सर हम खाने से संबंधित गलतियाँ करते हैं, इन्हें करने से बचें। जैसे खाने के बाद मीठा खाने की आदत बदलें, खाने के साथ जूस या कोल्ड ड्रिंक लेने से बचें, देर रात में खाना खाने से बचें, जिससे कि एक्स्ट्रा कैलोरी के उपयोग से बच पाएंगे। मल्टीविटामिन लें। वजन कम करने में मल्टीविटामिन का महत्वपूर्ण योगदान है, इसलिए डॉक्टर से पूछकर मल्टीविटामिन शुरू करें। वाटर रिटेंशन कम करने के लिए दिन में ढाई से तीन लीटर तक पानी पिएं। साधारण पानी की जगह पर पानी में खीरा, नींबू, लेमन ग्रास, अदरक के टुकड़े डाल के रख लें और बीच-बीच में डिटॉक्स वाटर की तरह लिया जा सकता है। इसके साथ ही नमक के ज़्यादा सेवन से बचें। खाने के ऊपर से नमक, अचार, पैकेट वाले स्नैक्स, नमकीन, चिप्स, केचप आदि का कम से कम सेवन करें। वजन कम करने का उपाय है ब्लैक कॉफ़ी। कॉफ़ी स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट और अन्य फायदेमंद यौगिकों से समृद्ध होती है। कॉफ़ी पीने से फैट बर्न में मदद मिलती है। कैफीन युक्त कॉफ़ी आपके चयापचय को थ्री से लेकर इलेवन परसेंट तक बढ़ा देती है और टाइप टू डायबिटीज़ के खतरे को ट्वेंटी थ्री से फिफ्टी परसेंट तक कम करती है। धीरे धीरे खाएंगे तो घटेगा वजन। यदि आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो आप अपने शरीर के संकेत देने से पहले ही काफ़ी ज़्यादा कैलोरी खा चुके होते हैं। तेज़ी से खाने वाले लोगों के मोटे होने की संभावना अधिक होती है उनकी तुलना में जो धीरे धीरे खाते हैं। धीरे धीरे भोजन चबाने से आप कम कैलोरी का सेवन करते हैं और वजन घटने वाले हार्मोन्स का उत्पादन बढ़ता है। स्वस्थ भोजन और स्नैक्स खाने से होता है वजन कम। अध्ययनों के अनुसार जो खाद्य पदार्थ आपके घर में मौजूद होते हैं वो वजन व खाने की आदतों को बहुत प्रभावित करते हैं। इस हिसाब से हमेशा हमारे रसोई में स्वस्थ भोजन उपलब्ध होने से आप या आपके परिवार के अन्य सदस्यों की अस्वस्थ भोजन करने की संभावना कम हो जाती है।
ऐसे कई स्वस्थ और प्राकृतिक स्नैक्स होते हैं जिन्हें यात्रा के दौरान भी साथ ले जाने में आसानी होती है, जैसे दही, फल, नट्स, गाजर, भुना चना, फ्रूट सलाद, ग्रिल किए हुआ पनीर और उबले अंडे आदि। चयापचय बढ़ाने वाले पदार्थों का सेवन करें। अपने भोजन में उन भोज्य पदार्थों का सेवन करें जो आपके चयापचय को बढ़ाएं या वजन कम करने में मदद करते हों, जैसे लौंग, दालचीनी, हल्दी, ग्रीन टी, हरी मिर्च, ब्लैक कॉफ़ी। इन्हें आप गर्म पानी के साथ हर्बल टी की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पेय पदार्थ आपके चयापचय को बढ़ाने का काम करता है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो में। धन्यवाद।